नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, अगर आप लोगों की ऐसे abs बनाने की इच्छाएँ हैं और आजकल महिलाओं की abs बनाने की इच्छाएँ बढ़ने लग गई हैं, क्योंकि अगर आप लोग flat tummy को देखती हैं तो आप लोगों का भी मन करता है कि हम लोग abs बनाएँ। तो अगर आप लोग ऐसे ही abs बनाने की इच्छा रखते हैं तो आप लोगों को एक जो टारगेट होता है, जैसे कि अगर आप लोग फील्ड्स में जाते हैं या कहीं भी workout करते हैं तो आप लोगों को एक टारगेट जो है वो डिसाइड करना होता है कि आप लोगों को इतने दिनों में ये टम्मी जो है वो रिड्यूस करनी ही है, चाहे वो कितनी भी हम लोग कुछ भी सोच लें। तो आप लोगों का जो फोकस है, आप लोगों की जो आईज़ हैं, आप लोगों का जो टारगेट है वो एक डिसाइड होना चाहिए। अगर टारगेट आप लोगों का डिसाइड होता है तो आप लोग जो हैं किसी भी चीज़ को हासिल कर सकते हैं। हम लोग कह सकते हैं कि अगर हम लोगों को डिटर्म डिटरमाइन होना ज़रूरी होता है, दृढ़ निश्चयी होना ज़रूरी होता है। सबसे ज़्यादा वेट लॉस में या abs बनाने में या अपना फिगर बनाने में अगर आप लोग डिटरमाइन होते हैं यानी डिटर्मिनिस्टिक होते हैं तो आप लोगों को उतना ही अच्छा रिजल्ट जो है वो मिल पाता है। तो आप लोग जो हैं डिटर्मिनिस्टिक होंगे और दृढ़ निश्चयी होंगे और आप लोग अपने रिजल्ट को पाएंगे। तो बिस्तर में लेटने की ज़रूरत नहीं है। अब आप लोगों को अपने बिस्तर से उठना है, यानी कि सुबह जो है जल्दी आप लोगों को उठना है। छः बजे तक आप लोग जो हैं उठ सकते हैं और उठने के बाद आप लोगों को एक ही फोकस आप लोगों को रखना है कि आप लोगों को अपने शूज़ जो हैं वो बांध लेने हैं। जब आप लोग अपने शूज़ बांध लेंगे तो दोबारा आप लोग बिस्तर पर नहीं सोएंगे, पहली बात। और कहते हैं कि सूर्य उदय होने से पहले अगर आप लोग उठ जाते हैं और अपने जूते पहन लेते हैं, workout करने के लिए तैयार हो जाते हैं, तो इससे अच्छी बात और कुछ नहीं होगी। तो दोनों जूतों को आप लोग जो हैं उनके लेसेस जो हैं वो आप लोग बांध लीजिए और टारगेट फिक्स हो ही गया है आप लोगों का। तो ultimate health and home remedies के साथ आ, हर वो प्रयास कीजिए जिससे आप लोगों की बॉडी टोन्ड हो सके, आप लोगों के abs अच्छे बन सके। तो आ, फिट हो गए होंगे। तो ये वर्कआउट्स जो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ वो सभी वर्कआउट्स आप लोगों को करने हैं ताकि बॉडी आप लोगों की हेल्दी रह सके। साथ में आप लोगों को एक योगा मैट भी रखनी है, क्योंकि मैट पर अगर आप लोग योगा करेंगे तो आप लोगों के पैर फिसलेंगे नहीं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला workout है एब्डोमिनल क्रंच। बहुत अच्छा workout है। ये सभी वर्कआउट्स एट मिनट के वर्कआउट्स रहेंगे टोटल। आप लोग इसमें फिफ्टीन टू सिक्सटीन मिनट या ट्वेंटी मिनट्स ले सकते हैं। तो एब्डोमिनल क्रंच जो है वो आप लोगों को चालीस सेकंड के लिए करना है। सभी workout चालीस सेकंड के लिए हैं। इसमें अगर आप लोग देख रहे हैं तो वुमन के नीचे जो है वो योगा मैट है, ठीक है। दोनों हाथ जो हैं वो गर्दन के पीछे रखे हुए हैं और दोनों जूते जो हैं अगर आप लोग देखें तो उनके जो तलवे हैं, जो एड़ियाँ हैं वो टिकी हुई नहीं है, सिर्फ तलवे टिके हुए हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, सांस छोड़ते हुए ऊपर की ओर ले जाना है, ठीक है, और सांस निकालते हुए जो है नीचे की ओर लेकर आना है। तो ये एब्डोमिनल क्रंच है जो कि फिनिश होता है फर्स्ट exercise के साथ। अब हम लोगों को सेकंड exercise करनी है, वो है बाइसाइकिल क्रंच। बाइसाइकिल क्रंच जो है बाइसिकल क्रंच को भी आप लोगों को कितने सेकंड के लिए करना है? 40 सेकंड के लिए ही करना है। और सिंपल सी exercise है, अगर आप लोग सभी exercise देख रहे हैं, सभी एक्सरसाइजेस के बीच में 10 सेकंड का रेस्ट भी मैंने दिया है। और जो कंप्लीट हो चुकी exercise है वो मैंने आप लोगों को बताई है कि ये आप लोगों को कंप्लीट आप लोगों ने की है। तो बाइसिकल क्रंच भी बहुत लो इम्पैक्ट exercise है, जिसमें आप लोगों को थोड़ा सा हिप्स के बेसिस पर ही रहना है नीचे योगा मैट के ऊपर और बाइसिकल चलाना है जैसे साइकिल आप लोग चलाते हैं। तो इससे आप लोगों के लेग्स अच्छे बन जाते हैं, आप लोगों के जो लोअर बैली है वो भी आप लोगों की इंगेज रहती है, तो अच्छा workout आप लोगों को मिलता है। तो ये workout आप लोगों ने कंप्लीट किया है बाइसिकल क्रंच, और 10 सेकंड का आप लोगों को रेस्ट मिल ही गया है, तो दूसरा workout भी आप लोगों का कंप्लीट हो गया है। तीसरा workout हम लोग बात करते हैं लो इम्पैक्ट बाइसिकल क्रंच की। Low impact bicycle crunch actually में है क्या? ये अच्छा workout है जो लोग नॉर्मल बाइसिकल क्रंच नहीं कर सकते हैं, जिनका जल्दी जो है सांस फूलने लगता है, तो लो इम्पैक्ट बाइसिकल क्रंच कर सकते हैं। इसमें दोनों घुटने जो हैं आपस में मुड़कर जो है पैर जो है आप लोगों की योगा मैट पे रहेंगे। अब आप लोगों को क्रंच करने के लिए दोनों हाथों को अपनी गर्दन के पीछे लेकर जाना है और गर्दन को उठाते हुए जो है आप लोगों को कोहनी को भी जो है घुटने से टच करना है। तो ये एक सिंपल सा workout है लो इम्पैक्ट बाइसिकल क्रंच, और आप लोगों को हेल्दी बनाता है। अगर इसके बेनिफिट्स देखें तो बहुत सारे हैं। 10 सेकंड का रेस्ट है आप लोगों का। तो अगर आप लोग बेनिफिट्स दे, देखना चाहते हैं तो आप लोग ये कह सकते हैं कि आप लोगों की जो बैली है वो इससे इंगेज रहती है। क्रंच exercise, क्रंच एक बेहतरीन exercise इसमें काउंट की जाती है और 40 सेकंड्स आप लोगों को क्रंच करना है। क्रंच जो है आप लोगों के एब्डोमिनल फैट को बहुत जल्दी रिड्यूस करता है, आप लोगों के abs को एंगेज रखता है, आप लोगों का मसल्स मास इंक्रीज करता है, बॉडी को टोन बनाने में हेल्प करता है। बहुत सारे फ़ायदे हैं क्रंच के, खासकर आप लोगों की रेक्टस एब्डोमेन को इंगेज रखता है और आप लोगों के abs निखारने में भी क्रंच बहुत अधिक हेल्प कर सकता है। तो अगर आप लोग क्रंच करेंगे 40 सेकंड के लिए तो आप लोगों को abs से रिलेटेड बहुत सारे फ़ायदे मिल सकते हैं। तो 10 सेकंड का रेस्ट आप लोगों को मिल जाता है फोर्थ सेकंड में। और मैं यही कहूँगा दोस्तों कि आप लोगों को क्रंच ज़रूर करना चाहिए अगर आप लोग abs बनाना चाहते हैं तो। नंबर फिफ्थ exercise की बात करते हैं, सीजर क्रंच। सीजर क्रंच में आप अगर आप लोग देखेंगे तो वुमन जो है नॉर्मल जो आप लोगों की पोजीशन थी जिसमें आप लोग बाइस्किल चला रहे थे, उसी पोजीशन में आप लोगों को सीजर्स चलानी है। अब सीजर्स चलाने के लिए आप लोगों को पैर, दोनों पैरों को आपस में एक दूसरे से क्रॉस करना है, ऊपर की ओर कभी लेफ्ट पैर जाएगा तो कभी राइट पैर जाएगा। तो ये आप लोग करेंगे तो इससे आप लोग अगर आप पेट की मसल्स देखेंगे तो वो वाइब्रेट करने लगेंगी, वो इंगेज रहना स्टार्ट हो जाएंगी और इंगेज रहना स्टार्ट हो जाएंगी तो डेफिनेटली आप लोगों को abs से रिलेटेड फ़ायदे मिलना भी शुरू हो जाएंगे। तो abs के लिए भी यही बहुत अच्छी exercise है, पाँचवें नंबर की exercise सीजर क्रंच। इस पोजीशन को अगर आप लोग ध्यान से देखें 10 सेकंड के रेस्ट में, तो आप लोग देखें कि आप लोगों की abs मसल बाहर निकल कर आ रही हैं, कितना फ़ायदा आप लोगों को हो रहा है।
नंबर सिक्स exercise है ट्विस्ट। ट्विस्ट में आप लोगों के दोनों पैर भी ट्विस्ट होंगे लेफ्ट टू राइट, आप लोगों के दोनों हाथ भी लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट होंगे। लेकिन पोजीशन क्या आप लोगों को रखनी है वो देखिए, हिप्स के बेस पर आप लोगों को रहनी है, ठीक है। अगर आप लोग पैर नहीं मूव कर सकते हैं तो रशियन ट्विस्ट बेहतरीन exercise है। अगर पैर मूव कर सकते हैं तो ये भी बहुत अच्छी exercise है, ट्विस्ट exercise जिसको हम लोग बोलेंगे। तो रशियन ट्विस्ट भी कर सकते हैं, ट्विस्ट भी कर सकते हैं। पैरों को दोनों को आपस में चिपका लीजिए, लेफ्ट टू राइट मूव कीजिए। जब आप लोगों के हाथ राइट पोजीशन पर जाएंगे तो लेफ्ट लेफ्ट जो है लेफ्ट पोजीशन पर आएंगे, और हाथ लेफ्ट पर आएंगे तो राइट पोजीशन पर आप लोगों के पैर जाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी exercise है ट्विस्ट exercise, और इसके फ़ायदे अगर आप लोग देखें तो आप लोगों के abs मसल से रिलेटेड बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। खासकर ये आप लोगों की रेक्टस एब्डोमेन को इंगेज रखता है। नंबर सेवन्थ exercise की ओर बढ़ते हैं, स्टैंडिंग क्रंच। स्टैंडिंग क्रंच जो है खासकर उन महिलाओं के लिए बहुत अच्छी है जो लेट कर exercise नहीं करना चाहती, खड़े खड़े exercise करना चाहती है। तो स्टैंडिंग exercise में अगर आप लोग क्रंच को यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोग स्टैंडिंग बाइस्किल क्रंच कर सकते हैं या स्टैंडिंग क्रॉस क्रंच कर सकते हैं। तो इसमें आप लोगों की जो लोअर बेली होती है वो ज़्यादा इंगेज रहती है और आप लोगों के ग्लूट्स भी इंगेज रहते हैं। तो लोअर बेली का जस्ट पार्ट हम लोग कह सकते हैं कि ग्लूट से कनेक्टेड होता है। तो आप लोगों के ग्लूट्स हेल्दी रहेंगे तो लोअर बेली आप लोगों की यानी हैंगिंग बेली आप लोगों की नहीं रहेंगी। तो जो लोग छः महीने के बाद जो है आप लोग चाहते हैं प्रेगनेंसी के बाद वेट लॉस हो या आप लोगों के जो पेट है वो फ्लैट हो, flat tummy आप लोग चाहते हैं, तो स्टैंडिंग क्रंच भी आप लोग अपनी रूटीन में ऐड कर लीजिए, बहुत अच्छी exercise है। अब हम लोग बात करते हैं नंबर एट exercise की, साइड रोटेशन। साइड रोटेशन मैंने इसलिए डाला है ताकि आप लोग जो हैं जो साइड का फैट है वो भी आप लोग रिड्यूस करें। लव हैंडल को रिड्यूस करना ज़रूरी होता है क्योंकि ये जो फैट है साइड का फैट, ये बहुत ज़्यादा परेशान भी करता है। तो आप लोग क्या करें, इसको करना भी बहुत ज़्यादा आसान है। जस्ट आप लोगों को दोनों हाथों को जो है मूवमेंट जो है उस प्रकार रखना है। पहले दोनों हाथों को फैला लेना है, अब एक हाथ को दूसरे हाथ के नीचे ले जाते हुए जो है ट्विस्ट करना है जस्ट अपोजिट साइड में। जो हाथ नीचे की ओर गया है उससे जस्ट साइड रिवर्स साइड में आप लोगों को गर्दन जो है वो जो है साइड बैंड करनी है। तो बहुत अच्छी exercise है साइड रोटेशन। इस exercise के फ़ायदे जो हैं वो ये हैं कि आप लोगों का एक्सटर्नल जो ऑब्लिक्स मसल्स हैं वो इससे लीन हो जाती हैं। तो ये बहुत अच्छी exercise है लव हैंडल फैट को रिड्यूस करने में। बात करते हैं नौवीं exercise की, standing side plank. Standing side plank को अगर आप लोग देखें तो ये एक प्रकार की स्पाइडरमैन प्लांक है, exercise है, और ये आप लोग जो कर रहे हैं वो आप लोग लेफ्ट लेग से कर रहे हैं। तो अगर आप लोग मसल्स को देखें तो जो लेफ्ट मसल्स है आप लोगों की, जस्ट फेफड़े से नीचे वाली जो मसल्स होती हैं, ऑब्लिक्स मसल्स जिसको हम लोग बोलते हैं, वो आप लोग देखिए कि कितनी खिंचाव महसूस कर रही है, ठीक है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो जस्ट आप लोग पैंट के ऊपर देखिए कि आप लोगों का जो abs मसल्स है वो तो आप लोगों की अलग दिख रही है, और आप लोगों की जो खिंचाव महसूस कर रही है वो मसल्स कितना जो है स्ट्रेस महसूस ले रही है, तो इसका मतलब है इंगेज है वो। और यही है कि आप लोगों की ऑब्लिक्स मसल्स इंगेज रहेंगी तो आप लोगों का साइड फैट जल्दी रिड्यूस हो जाएगा।
तो अब बात करते हैं स्टैंडिंग साइड प्लांक आर की, यानी कि रोटेशन are के साथ हम लोग करते हैं। ये लास्ट exercise आप लोगों की दसवीं exercise, और इसको भी आप लोगों को 40 सेकंड के लिए करना है। और इसके अगर हम लोग फ़ायदे देखें तो मैंने कहा था आप लोगों को कि ग्लूट्स जो हैं या थाइज जो हैं वो कनेक्टेड रहती हैं लोअर बेली के साथ। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि साइड फैट रिड्यूस हो, लव हैंडल जो है exercise भी कंप्लीट हो जाए, तो ये भी exercise आप लोग कर सकते हैं abs के साथ। तो abs मसल्स में खासकर जो exercise हो जाती है वो ग्लूट्स की हो जाती है आप लोगों की, और साइड मसल्स की जो थाइज की होती हैं, हेमस्ट्रिंग मसल्स की, उसकी भी हो जाती है। तो बहुत अच्छी एक्सरसाइजेस मैं आप लोगों को बताता हूँ। सुबह उठिए और exercise कीजिए, बस यही आप लोगों को करना है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।